प्लीज सब्सक्राइब तो मया चैनल और हिट थे बेड आइकन पॉर मैं लेतिस्ट आर्ट फोक्स हेलो फ्रेंड्स आद हम सीखेंगे कि कैसे हम एक फोटो के तरू एक पोट्रेट बना सकते हैं केवल पैंसल मेजरमेंट्स का यूज करके तो देखिए मैं यहां कैसे कर रहा हूं मैंने आइस का आउटर टो आउटर डिस्टेंस ले लिया और इनर टो इनर डिस्टेंस देखे ले रहा हूं तो दोनों आइस के सॉकेट्स को बना लेता हूं सबसे पहले यहां पर मैंने चार लाइने खीच ली बहुत ही हलके उसके बाद इन चार लाइन के अंदर ही दो आइस की जो सौकेट बने हैं उनमें आइस को ड्रॉ कर रहा हूँ और बहुत हलकी प्रेशर से ड्रॉ करना है पैंसिल के ताकि हम फर्दर कोई चेंज करना हो तो हम उसे इसली कर सकें और इसके उपर आईब्रो को भी मैं ड्रॉ कर लेता हूँ अंदर उसके आई बॉल को भी ड्रॉ कर लेता हूँ और इसी तरह से अनदर आई को भी मैं ड्रॉ कर लेता हूँ यह बिल्कुल वैसा ही वीडियो है जैसा मेरा पिछला वीडियो था हाउ तो जो बेसिक्स उसमें यूज किये गए थे उसी तरह से मैं यहाँ पे एक पोट्रेट बनाने के गोशुश कर रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों ने पूछा था कि क्या इस टेक्निक से पोट्रेट भी बना सकते हैं तो डेफिनेटली बना सकते हैं बस हमें एक फोटो चाहिए होगा और उसी फोटो के मेजरमेंट्स को यूज करके हमें एक पेपर पे पोट्रेट बना सकते हैं बहुत एजली कुछ लोग graphical method का भी use करते हैं और कुछ लोग trace भी करते हैं, but I think most preferred by the artist is this only, कि जिसमें हम pencils के measurements को लेकर के, pencil के थ्रूई सारे measurements करके और उसको transfer करते हैं, अपने paper पे या canvas पे, क्योंकि ये method आप वहां भी implement कर सकते हैं, जहां पे आपको live portrait demonstration करना है, किसी को सामने बैठा करके portrait बनाना है, तो वहां भी आप graph और tracing नहीं कर सकते, तो pencil के थ्रूई measurement करते हैं, आपने देखा भी होगा, तो ये method ही सबसे जदा convenient है, और mostly used है by an artist, तो यहां देखे मैं सारे ही जितने features हैं, वो मैंने draw कर लिए, अब मैं face के peripheral को draw कर रहा हूँ, और लगातार मेरी आखे, इनके portrait और अपने paper के उपर बार बार shift हो रही है, तो so that चोटे से चोटे observation को भी मैं easily draw कर सकूँ, और जितना ज़्यादा आप measure करेंगी, जैसे मैं देखे, ज़्यादा measure करने ही, गोशच कर रहा हूँ, measurements ले रहा हूँ, तो उतना ही जदा accurate बनेग आपका portrait, तो इस चीज़ का ध्यान रखें, छोटे से छोटे measurements को भी लेने का कोशिश करें, ताकि आपका portrait बहुत ज़्यादा accurate हो, और उसमें errors कम हो, here's को भी मैंने draw कर लिया, here's का outer line को भी draw कर लिया, और here's को भी draw कर लिया, आपने देखा, मैंने यहाँ कोई scale, कोई graph, graphical method वगएरा कुछ भी नहीं यूज़ किया है, नहीं कोई tracing method यूज़ किया है, simply pencil से ही measurements लेकर के eyes draw किया, nose draw किया, lips और chin वगएरा, सारा कुछ cable pencil के measurements से ही draw कर लिया, और बहुत ही हलका draw किया है, यह जीज़ ध्यान रखिएगा, हलका draw कीज़ेगा, कम pressure डालिएगा paper पे, so that आप further कोई changes करना चाहें, जैसे मैं थोड़ा बहुत eraser का use कर रहा हूँ, तो वो कर सकें, easily, नहीं तो उस पे marks रह जाएंगी, तो वो बहुत ही awkward लगता है, और वो difficult भी होता है, अभी तक मैं 2B pencil यूज़ कर रहा था, लेकिन अब darker value के, जो portions हैं, उनके लिए मैं 4B pencil यूज़ कर रहा हूँ, जैसे eyes हैं, जो darker portions हैं, उनके लिए मैं 4B pencil का use कर रहा हूँ, और further इसके बाद मैं 6B भी यूज़ करूँगा, so that जितने darker values हैं, उनको भी opt कर सकूँ, एक बार आपने ये face draw कर लिया, outlines draw कर लिया, उसके बाद फिर सारा काम जो भी है, वो shading की skills पर ही depend करता है, तो अभी जो मेरा ये वीडियो है, वो केवल इसी पर था कि आप transfer कैसे करेंगे, outer lines को face की, और वो हमने कर लिया है, अब जो shading वाला portion है, वो भी separately मैं आपको बताऊंगा आगे आने वाले वीडियो में, तो उसके लिए आप मेरे channel को देखते रहे हैं, और friends मुझे आपके support की बहुत जरूरत है, आप प्लीज मेरे channel को subscribe कीजिए, और support कीजिए मेरे channel को, आप बाकी वीडियो को मैंने time lapse कर दिया है, क्योंकि इस वीडियो का purpose आपको पता ही है, ट्रांसफर करना ही था, उसके बाद जितना shading वारा portion है, वो फिर मैं आगले further वीडियो में भी आपको detailed में बताऊँगा, कैसे shades दी जाती है, लेकिए मैं कैसे layer by layer उन पे darker values को opt कर रहा हूँ, यह काम layer by layer होता है, एक layer के उपर दूसरी layer, direct अगर एक ही पे आप direct पूरा pressure डालेंगे तो paper भी damage हो सकता है, इसलिए बाल के हाथों से layer by layer उपर layer चाणानी परती है pencils की, ओंपको Didler कि की से Page 10 दूसरी की से Janeiro चाणानाना में कैसे लेकी स्पलापने वाहई है, भीदिए की स्थल श्यजज़ियत उन्हाणाना से उन्हाणाना नेञा उन्हाणाना से खिए आनिफे उन्हाणानाना गंपकाना सामां प्रते हूभ उन्हाणाना है, झाल झाल मैंने layer by layer इस portrait को पूरा complete कर लिया है और आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये video पसंद आया होगा आशा ही नहीं अलाकि मुझे पूरा विश्वास है कि आपको पसंद आया होगा और आप मेरे इस video को like करेंगे share करेंगे और please मुझे comment कीजे comment box में आपको इसके regarding कोई query हो या कुछ suggestions हो तो please मैं सुनना चाहूँगा आपके suggestions को so thank you guys और please मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिए thank you thank you very much और आपके संद एज़ाओ आपके संद एज़ाओए